और दोस्तों आ गया हूँ आप लोग के लिए एक और अमेजिंग पार्ट लेके नो javascript का ऑपरेशन का, यानी कि javascript में हम लोग pagination पे काम कर रहे थे। प्रीवियस वीडियो में हमने क्या बता बनाया था, सिर्फ बटन को बना लिया था इस तरह से, यानी कि यहाँ पर बटन हमने बना लिए थे। अब इस पर क्लिक करने के बाद हमारा डेटा भी आना चाहिए, यानी कि पहले से तो हमारा यहाँ पर कुछ कम डेटा देखना चाहिए, एक ही बार में सारा डेटा लोड हो जाता है। हमें इसकी फंक्शनलिटी बनानी है, तो इस वाले वीडियो में यानी कि इस वाले प्लेलिस्ट में वीडियो जाएगा, जो आपका ये वाला प्लेलिस्ट है javascript वाला, E S six JavaScript tutorial, इसी में ये सारा वीडियो जाएगा। आपको यहाँ से जाके एक एक करके स्टेप बाय स्टेप देखना। ऑलरेडी बहुत सारा वीडियो जा चुका है। तो pagination पे काम कर रहे थे हम, pagination पे काम कर रहे थे। हमें क्या करना है, सबसे पहले तो इस पे काम करना है कि यहाँ पर एक बार में पूरा डेटा लोड ना हो। तो इसके ये कहाँ चलता है लूप इसका, देखिए एक फंक्शन होगा आपके पास गेट ऑल डेटा के नाम से, ये देखिए गेट रजिस्टर डेटा, इसके नाम से गेट आर ई जी डेटा, इसको ओपन करेंगे। देखिए ऑल आर ई जी डेटा के लूप चलता है और यहाँ पर पूरा डेटा आ जाता है, यानी कि पूरा डेटा आ जाता है। एक काम करिए जरा इसके ऊपर, यानी कि इसी के ऊपर लेट एक वेरिएबल बनाए जरा फिल्टर के नाम से, और फिल्टर के नाम से वेरिएबल बनाने के बाद आपको क्या करना है, जो all R E G data है, ऑल आर ई जी डेटा ये जो है इसके लिए स्लाइस फंक्शन को अप्लाई करिए, ठीक से, यानी कि स्लाइस फंक्शन अप्लाई करेंगे। और यहाँ पर अगर आपने लिखा zero comma five, zero comma five लिख के और कंसोल डॉट लॉग में अगर आपने यहाँ पर डिफाइन कर दिया इस तरीके से फिल्टर को, यानी कि जो फिल्टर है उसको यहाँ पर डिफाइन कर दिया इस तरीके से, तो अभी क्या होगा, देखिए मैंने टर्मिनेट किया, यहाँ पर आकर मैंने रिलोड किया इस तरीके से, इंस्पेक्ट करके कंसोल में जाता हूँ, तो अभी क्या होगा, देखिए मैं कंसोल में गया, फाइव डेटा आया। अगर हमको अब ये, ये देखिए एस डी एस टी तक डेटा आया यहाँ पर, एस डी एस टी तक। अब हमें नदीद से नदीद से लेकर के अगला फाइव डेटा चाहिए, यानी कि सोनाली तक, ठीक है। तो अभी आलोक से लेकर के यहाँ तक आया था एस डी एस टी तक, ये देखिए यहाँ तक है ना। उसके बाद हमें नदीद से लेकर अब सोनाली तक डेटा चाहिए, सोनाली तक। तो हमें कैसे लिखना होगा, क्या हम इसको फाइव से लेकर फाइव फाइव कामा फाइव लिखेंगे? नहीं, फाइव कामा फाइव लिखोगे तो क्या होगा, ये जीरो हो जाएगा, ये देखिए कुछ नहीं आएगा इसके अंदर। तो हमें क्या करना पड़ेगा, फाइव कामा टेन लिखना होगा, इस तरीके से फाइव कामा टेन लिखा होगा। अगर रिलोड करेंगे तो अगला पाँच पाँच डेटा आएगा, ये देखिए ना, यानी कि नदीद से लेकर के सोनाली तक आया डेटा। अगर आपको अगला पांच डेटा चाहिए तो इसको टेन करेंगे, इसको टेन करेंगे और इसको फिफ्टीन करेंगे, ठीक है। इसको हम क्या करेंगे, फिफ्टीन करेंगे। ये देखिए रिलोड करेंगे तो देखिए इस तरह से आएगा अगला। तो अगला दो ही डेटा था इसलिए दो ही डेटा आया। कहने का मतलब क्या है, अगर आपको जीरो से लेकर फाइव तक डेटा चाहिए तो जीरो फाइव करेंगे इस तरीके से, तो पांच डेटा निकल के आएगा। देखिए पांच डेटा आएगा इस तरीके से, ठीक है। अगर आपको अगला पांच डेटा चाहिए, यानी कि फाइव से लेकर के अगला पांच डेटा चाहिए तो इसको फाइव कामा टेन करना होगा इस तरीके से, तो अगला पांच डेटा निकल के आएगा। इस चीज को समझ लीजिए आप, ठीक है। तो इसी पैटर्न पे हम काम करना है हमें। तो ये आप इसके लिए लूप चलाएंगे, कंट्रोल सी करिए, फिल्टर के लिए लूप चलाएंगे यहाँ पर, यानी कि जो आप ऑल ऑल ओरिजिनल डेटा के लिए लूप चला था, अब ये फिल्टर के लिए लूप चलेगा। तो अभी क्या होगा, देखिए फिल्टर के लिए आप लूप चलाएंगे, है ना, यहाँ पर फिल्टर डिफाइन करेंगे, ऑल ओरिजिनल डेटा हटा देंगे। मैंने रिलोड किया इस तरीके से, अभी देखिए क्या होगा, अभी पांच डेटा दिखा, हमें जीरो से लेकर अगला पांच डेटा दिखाना, इसलिए इसको जीरो कर देंगे। इसको आपको यहाँ पर जीरो कर देना, इसको टेन फाइव कर देना, तो अगला पांच डेटा दिखेगा, यानी कि जीरो से फाइव डेटा दिखेगा। देखिए अभी कहाँ से दिख रहा था, नादीद से दिख रहा था सोनाली तक। अब आलोक से, यानी कि पहला जो डेटा होगा वो दिखेगा। देखिए आलोक कुमार से लेकर एच डी एस टी दिखा इस तरीके से, ठीक है।
लेकिन ये चीज़ हमें डायनेमिकली करना होगा, ऐसे डायरेक्ट नहीं डिफाइन करेंगे, हमें डायनेमिकली करना होगा, ठीक है। तो एक काम करिए, इसके पैरामीटर में यहाँ पर फ्रॉम के नाम से एक वेरिएबल डिक्लेयर करिए, उसके बाद टू के नाम से एक वेरिएबल डिक्लेयर करिए। इस फ्रॉम टू को हम यहाँ पर यूज करेंगे। जीरो की जगह पे आपको फ्रॉम का यूज करना है इस तरीके से, और टू के जगह पे आपको फाइव की जगह पर आपको टू का यूज करना है, ठीक है, टू का, इस तरीके से टू का यूज कर लेंगे। अच्छा, ये चीज़ हम पेज लोड होते पहले एक बार भेजेंगे, यानी कि जब आपका पेज लोड होता है ये फंक्शन कॉल होता है, यहाँ पर देखिए get all R E data, ये कॉल होता है ना, यहाँ पर आपको पहले तो जीरो भेजना, उसके बाद कॉमा लगा के फाइव भेजना। तो अभी क्या होगा, देखिए मैंने रिलोड किया इस तरीके से, तो जीरो से लेकर फाइव डेटा आएगा। अगर आपको फाइव से लेकर टेन डेटा चाहिए तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, इसको फाइव करना होगा और इसको टेन करना होगा इस तरीके से, ठीक है, यानी कि इसको टेन करना होगा। अभी रिलोड करके टेस्टिंग करिए इस तरीके से, देखिए अगला फाइव डेटा आएगा, ठीक है, इस तरीके से। तो हम पहले यानी कि जब पेज लोड होगा हमारा तो जीरो कामा फाइव यानी कि जीरो कामा फाइव भेजेंगे। कब भेजेंगे, ये फंक्शन कॉल करते समय। तो ये जो जीरो कामा फाइव आपने भेजा ये कहाँ रिसीव होगा, इस फंक्शन में यहाँ पर जीरो रिसीव होगा, यहाँ पर फाइव रिसीव होगा, और उसी के हिसाब से हमने डेटा निकाला और यहाँ पर फिल्टर के लिए लूप चला दिया, तो उतने ही डेटा यहाँ पर बनेगा। देखिए अब हमें इस पर काम करना है, यानी कि इस पर क्लिक करने के बाद अगला फाइव डेटा आना चाहिए, इस पर क्लिक करने के बाद उसके इस पर क्लिक करने के बाद अगला फाइव डेटा आना चाहिए, फिर इस पर क्लिक करने के बाद अगला फाइव डेटा आना चाहिए, ठीक है। आइए जरा नीचे की तरफ काम करेंगे। ये देखिए यहाँ पर आपने बटन बनाया था, इसके जस्ट नीचे यहाँ पर लेट एक वेरिएबल बनाया जरा ऑल पेजिनेट बीटीएन के नाम से, all paginate B T N, paginate B T N इसके नाम से मैंने वेरिएबल बनाया। और यहाँ पर क्या करता हूँ, अच्छा इसमें सबसे पहले कुछ क्लास दे देंगे ताकि हम सेलेक्ट कर सकें इससे। तो यहाँ पर डिफाइन करिए जरा पेजिनेट हाइफन बीटीएन, इसमें मैंने क्लास दे दिया पेजिनेट हाइफन बीटीएन, इसको कॉपी कर लेता हूँ कंट्रोल सी करके, और इसी PAGINATION बॉक्स के अंदर से आपको सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर डिफाइन करिए जरा pagination box dot query selector all, query selector all लिखेंगे इस तरीके से, और सभी क्लास को एक बार में सेलेक्ट कर लेंगे। ये मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब इसी के लिए आपको लूप चलाना है, क्योंकि हमें क्या करना है, डायनेमिकली हैंडल करना है इस चीज़ को, ठीक है। यहाँ पर तो फॉर लूप चलाइए इस तरीके से, लेट एक और डिक्लेयर के लिए बीटीएन के नाम से, और ऑफ कीवर्ड का यूज करेंगे इस तरीके से, और यहाँ पर डिफाइन कर देंगे हम ऑल पेजिनेट बीटीएन, इसके लिए लूप चलाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, जिस बटन पे क्लिक होगा बीटीएन डॉट ऑन क्लिक, इस तरीके डिफाइन करिए जरा B T N dot on click equal to यानी कि ऑन क्लिक, इसके मैंने डिफाइन किया इस तरीके से, और एक कॉल बैक दूंगा इसके यहाँ पर, ठीक है। मैंने इस तरीके से कॉल बैक दिया। और भी हमें करना क्या एक्चुअली, तो सबसे पहले तो आपको देखिए इस पर क्लिक होने के बाद अलर्ट करना है। सबसे पहले अलर्ट करके देखिए अलर्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ये मैंने रिलोड किया इस तरीके से, ये देखिए इस पर क्लिक करूंगा तो अलर्ट होना चाहिए, देखिए अलर्ट हो गया। इस पर क्लिक करूंगा तो अलर्ट हो जाएगा, इस पर क्लिक करूंगा तो अलर्ट हो जाएगा, यानी कि तीनों पे अलर्ट हो रहा है। अब हमें करना क्या एक्चुअली, सबसे पहले ऊपर की तरफ आइए जरा, ये जो आपने आई बनाया था इसके बगल में आई के बाद एक कॉमा दीजिए और इस तरीके से variable data hyphen data skip इसके नाम से एक वेरिएबल बनाइए और यहाँ पर डिफाइन कर दीजिए जरा इसका वैल्यू जीरो। उसके बाद फिर से कामा देंगे, एक और लो टोटल डेटा यानी कि लोड डेटा इस तरीके से बनाएंगे, लोड डेटा इसके नाम से वैल्यू बनाएंगे और इसका वैल्यू डिफाइन कर देंगे फाइव, यानी कि डेटा हाइफन डेटा स्किप का वैल्यू जीरो और लोड डेटा का वैल्यू फाइव इस तरह डिफाइन कर देंगे, ठीक है। उसके बाद आपको ये लूप आपका चल रहा है, यहाँ पर आपको इस तरीके से एक वेरिएबल डिक्लेयर करना है इस तरीके से डेटा डेटा स्किप के नाम से, यानी कि डेटा हाइफन स्किप। इसके अंदर एक एट्रीब्यूट डिफाइन करना और यहाँ पर इक्वल टू के सिंबल देना डॉलर के साथ, टेम्पलेट लिटरल करेंगे और यहाँ पर डिफाइन कर देंगे हम डेटा स्किप को, यानी कि जो डेटा स्किप की वैल्यू वो यहाँ पर डिफाइन कर देंगे इस तरीके से। उसके बाद एक और आपको डिफाइन करना है डेटा लोडेड के नाम से। क्या हमने वेरिएबल बनाया था, डेटा स्किप और लोडेड डेटा। कॉपी करिए जरा, कंट्रोल सी करिए, यहाँ पर loaded loaded hyphen data, loaded hyphen data इसके नाम से एट्रीब्यूट बनाएंगे और यहाँ पर इक्वल टू का सिंबल देके डॉलर के साथ टेम्पलेट लिटरल करना यूज करना और यहाँ पर लोडेड डेटा को डिफाइन कर देना है इसकी, यानी कि जो लोडेड डेटा है उसको यहाँ पर डिफाइन कर देंगे। तो अभी क्या होगा, देखिए मैंने रिलोड किया इस तरीके से और यहाँ पर अगर आप इंस्पेक्ट करके देखेंगे ना तो तीनों बटन में सेम तरीके के एट्रीब्यूट लगे। देखिए इसमें पहले वाले में जीरो फिर फाइव लगा, उसके बाद जीरो फिर फाइव लगा, फिर जीरो फिर फाइव लगा। तो अगर पहला वाला बटन उसमें जीरो फाइव लगना चाहिए, अगले वाले बटन में फाइव टेन लगना चाहिए, फाइव यहाँ पर लगना चाहिए, यहाँ पर टेन लगना चाहिए, और अगला बटन में यहाँ पर जो है टेन लगना चाहिए और यहाँ पर फिफ्टीन लगना चाहिए। तो इसके लिए क्या करना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है, इसके जस्ट नीचे आएंगे, यानी कि इसके यानी कि फॉर लूप के अंदर ही यहाँ पर इसके जस्ट नीचे सबसे पहले आपको स्किप डेटा को सिलेक्ट करना है इस तरीके से और इसको प्लस फाइव कर देना है, skip data plus five, skip data equals to skip data plus five, इसे डिफाइन कर देंगे, स्किप डेटा इक्वल्स टू इस तरीके से स्किप डेटा प्लस फाइव, है ना। उसके बाद टर्मिनेट करके यहाँ पर लोडेड डेटा डिफाइन करेंगे, यानी कि जो लोडेड डेटा है, यानी कि ये दूसरा वाला वेरिएबल, इसको कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ पर मैंने ये डिफाइन किया equals to loaded data plus five, इसमें भी प्लस फाइव जोड़ेंगे। अभी देखिए क्या होगा, मैंने रिलोड यहाँ पर इसको कट कर दिया, रिलोड करिए। अभी मैंने रिलोड किया, अब मैं इंस्पेक्ट करके देखता हूँ तो इसमें क्या आएगा। देखिए इसमें जीरो आया, इसमें फाइव आया, इसमें फाइव आया, इसमें टेन आया, फिर इसमें टेन आया, इसमें फिफ्टीन आया। बस बहुत ही आसानी से आप बना ले जाएंगे, आप आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। ये देखिए इस तरीके से जब आ जाए, बस आपने क्लिक कर दिया है, अब इसके अंदर से दोनों को रीड कर लीजिए जरा। तो यहाँ पर क्लिक होके आ रहा है लेट एक वेरिएबल बनाया जरा स्किप के नाम से, मैंने स्किप के नाम से वेरिएबल बनाया और यहाँ पर डिफाइन करेंगे जिस बटन पे क्लिक हो रहा है B T N dot get attribute function को अप्लाई करेंगे इसके लिए, यानी कि B T N dot get attribute इस फंक्शन को अप्लाई करेंगे। और जो आपने एट्रीब्यूट बनाया था स्किप वाला, ये वाला है ना, स्किप डेटा हाइफन स्किप बनाया था ना, कॉपी करिए जरा कंट्रोल सी करके यहाँ पर कंट्रोल भी कर दिए और यहाँ पर टर्मिनेट कर देंगे। उसके बाद आपको फिर से इसको कॉपी पेस्ट कर लेना और जो लोडेड डेटा है इसको कॉपी करिए जरा कंट्रोल सी करके और यहाँ पर लोडेड डेटा को डिफाइन कर देंगे। मैंने कंट्रोल भी किया ठीक है। और यहाँ पर लोड को डिफाइन करिए, यानी कि लोडेड या लोड लिख दीजिए, तो मैंने लोडेड लिख दिया इस तरीके से, ठीक है। अच्छा इसी के अंदर आपको डिफाइन करना है इस से अलर्ट में, अलर्ट में डिफाइन कर दिया स्किप को इस तरीके से, मैंने स्किप को डिफाइन कर दिया। उसके बाद इसके जस्ट नीचे कॉपी पेस्ट करूंगा और यहाँ पर लोडेड को डिफाइन कर दूंगा इस तरीके से, ठीक है। सॉरी लोडेड ये वाला वेरिएबल डिफाइन कॉपी करिए, यहाँ पर डिफाइन करिए। अभी क्या होगा देखिए, मैंने रिलोड किया इस तरीके से, मैंने रिलोड किया, इस पर क्लिक करूंगा तो क्या आएगा, जीरो आएगा और एक बार फाइव आएगा, ठीक है। अब इस पर क्लिक करेंगे तो क्या आएगा, फाइव आएगा, उसके बाद क्या आएगा, टेन आएगा, ठीक है। उसके बाद इस पर क्लिक करिए जरा, इस पर क्लिक करेंगे तो क्या आएगा, टेन आएगा, उसके बाद कॉमा लगेगा फिफ्टीन आएगा। बस ज्यादा कुछ नहीं करना आपको, वो जो आपका फंक्शन है उसको कॉल करिए जरा। कौन सा फंक्शन है, get R E G data, इस फंक्शन को कॉल करेंगे और यहाँ से स्किप को भेज देंगे इस तरीके से। उसके बाद कॉमा लगा के लोड को भेज दीजिए, यानी कि स्किप कॉमा लोडेड इसको भेज दीजिए, बस यही जाएगा और वो आपका फंक्शनलिटी अचीव हो जाएगा। देखिए मैंने रिलोड किया इस तरीके से, इस पर मैंने क्लिक किया तो अगला अभी अलर्ट आ रहा है क्योंकि हमने शायद रिलोड अलर्ट, देखिए ये अलर्ट किस लिए आया वो देखेंगे सबसे पहले। अच्छा ये वाला अलर्ट हमने नहीं हटाया तो उसको हटा दिए जरा, ठीक है। देखिए मैंने रिलोड किया इस तरीके से, इस पर क्लिक करूंगा तो अगला फाइव यानी कि यही वाला फाइव डेटा दिखेगा, अगले पे क्लिक करेंगे तो अगला फाइव डेटा ये देखिए आया, और फिर से इस पर क्लिक करेंगे तो अगला फाइव डेटा आएगा। तो अभी दो ही डेटा बचा इसलिए दो ही आया। अगर आप एक और ऐड कर देंगे तो तीन डेटा आएगा लास्ट में। देखिए मैं यहाँ से एक और ऐड कर देता हूँ इस तरीके से, आ, मैंने यहाँ पर डिफाइन कर दिया इस तरीके से निशा, यानी कि मैंने लिख दिया इस तरीके से निशा, और यहाँ पर लिख देता हूँ Nisha at Gmail dot com, ठीक है। मैंने डिफाइन किया इस तरीके से Nisha at Gmail dot com. उसके बाद मैंने मोबाइल नंबर डिफाइन किया इस तरीके से, डी ओ बी चूज़ कर लूँगा, ये मैंने चूज़ किया, पासवर्ड डिफाइन कर देंगे इस तरीके से। उसके बाद आपको ये डिफाइन करना है, यानी कि ओपन कर लेना है, इससे सबमिट कर देंगे इस तरीके से, सबमिट हो जाएगा। उसके बाद देखिए क्या होगा, ये देखिए ना पूरा डेटा दिखा। तो पेज लोड होते में ये दिखाना है, तो पेज लोड होते ही जब आपका सबमिट करने के बाद ये फंक्शन कॉल होता है। यहाँ पर देखिए जब आपने सबमिट किया और फंक्शन कॉल किया, ये देखिए ना, यानी कि ऑन सबमिट पे आपने एक जगह पे फंक्शन कॉल किया होगा, यहाँ पर ऊपर की तरफ आइए जरा, ये रखा है ना, आपने यहाँ पर इसके अंदर कॉल किया होगा, नहीं नहीं ये नहीं, ये ऑन सबमिट है ये वाला, ठीक है। यहाँ से भी आपको जीरो कॉमा फाइव भेजना है ताकि जब सबमिट हो, यानी कि जीरो कॉमा फाइव इस तरह से यहाँ से भी भेजेंगे ताकि जब सबमिट हो तो जीरो से लेकर फाइव डेटा तक ही आए। रिलोड करेंगे, ये देखिए ना, आप जब सबमिट करेंगे तो अगला फाइव डेटा ही आएगा। देखिए इस पर क्लिक करूंगा तो अगला फाइव आएगा, इस पर क्लिक करूंगा तो अगला तीन डेटा आएगा, क्योंकि तीन ही डेटा बचा है इसके अंदर, ठीक है, यहाँ पर इस तरीके से, ठीक है। तो अब ये हो गया हमारा। अभी हमें क्या करना है, इस पर एक्टिव करना है, यानी कि पहला वाला जो बटन है वो पहले से एक्टिव रहेगा, यानी कि पहला वाला जो बटन है इसको हमें पहले से एक्टिव रखना है। तो एक काम करिए, इसमें आ जाइए जरा index dot H T M L के अंदर और ऊपर की तरफ आइए, यहाँ पर आपको हेड के ऊपर स्टाइल लगाना है इस तरीके से, यहाँ पर इसे डिफाइन करना है, यानी कि जो हमारा क्या क्लास था उसके अंदर, देखिए क्या क्लास था, यहाँ पर आइए जरा देखिए क्या क्लास आपने दे रखा है, नीचे की तरफ आइए, पेजिनेट बी टी एन शायद मेरे ख्याल से दिया था, यहाँ पर आइएंगे, अच्छा ये रहा है ना, तो पेजिनेट हाइफन बी टी एन copy करिए जरा कंट्रोल सी करके, यहाँ पर आएंगे, डॉट ला के कंट्रोल भी करेंगे और इसके अंदर डॉट ला के एक्टिव को सिलेक्ट करेंगे, ठीक, यानी कि एक्टिव को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आपको डिफाइन करना है इस तरीके से कि जो है बैकग्राउंड कलर इसका क्या हो जाएगा, बैकग्राउंड कलर मैं डिफाइन कर देता हूँ जो है सियान, मैंने इसे डिफाइन कर दिया सियान, या तो आप ग्रीन डिफाइन कर दिए, चलिए मैंने सियान डिफाइन किया, ठीक है। और यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट भी लगा देना है ठीक से। अच्छा रिलोड करके, अभी रिलोड करोगे तो कुछ नहीं होगा, हमें इसमें से किसी ना किसी एक को एक्टिव करना है। तो अगर आप यहाँ पर यानी कि जो एक्टिव क्लास है इसको कॉपी करिए और यहाँ पर आके अगर आपने इसके अंदर लगा दिया, यानी कि जो बटन है आपका, अच्छा आप यहाँ पर इंटर कर सकते हो, अगर आप चाहें तो यहाँ पर बीच में कहीं पर भी इंटर कर सकते हो ताकि आपको दिखता रहे। देखिए मैंने इंटर कर दिया, यहाँ पर भी इंटर कर देता हूँ। तो जो क्लास है इसके बाद अगर आपने यहाँ पर एक्टिव को लगाया तो क्या प्रॉब्लम होगी कि तीनों में आपका एक्टिव लग जाएगा, यानी कि तीनों में कलर आ जाएगा। ये देखिए तीनों में आ गया, लेकिन मुझे किसी एक में ही कलर लगाना है, यानी कि जो पहले से एक्टिव रहे, ठीक है। तो यहाँ पर एक्टिव ना लगा के आपको किस तरह से एक्टिव लगाना है, देखिए नीचे की तरफ आएंगे आप पेज में कहीं पर भी, ये देखिए क्वेरी यहाँ पर आपका आ रहा है ना ऑल pagination बी टी एन, इसके जस्ट नीचे यहाँ पर इस तरह से लिखिए जरा ऑल pagination बी टी एन, और यहाँ पर आपको जीरो को सेलेक्ट करना है, जीरो को सेलेक्ट करना है, डॉट क्लास लिस्ट इस तरह से डिफाइन करेंगे, डॉट ऐड, इसमें ऐड कर देंगे एक्टिव को, तो सिर्फ पहला वाला बटन ही आपको एक्टिव दिखेगा। देखिए मैंने रिलोड किया इस तरीके से, अब ये पहला वाला एक्टिव दिखेगा। अब इस पर क्लिक करने के बाद ये एक्टिव होना चाहिए, फिर इस पर क्लिक करने के बाद ये एक्टिव होना चाहिए। तो उसके लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना है, ये जो आपका लूप चल रहा है इसके अंदर आइए जरा, यानी कि जिस पे क्लिक हो रहा है यहाँ पर डिफाइन करेंगे, तो इसको कॉपी करिए जरा कंट्रोल सी करके, यानी कि सिर्फ क्लास लिस्ट का वैल्यू कॉपी करेंगे, ठीक है। यहाँ पर क्लिक हो रहा है और यहाँ पर आपको बी टी एन डिफाइन करना है से डॉट कंट्रोल we, ये कंट्रोल we कर, अच्छा दो बार डॉट लगे, इसको हटा देंगे। तो B T N dot class list dot add कर देंगे एक्टिव को, बस इतना ही करना है। इससे प्रॉब्लम क्या होगी, देखिए इस पर क्लिक करेंगे तो ये भी एक्टिव हो जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे तो ये भी एक्टिव हो जाएगा, तीनों एक्टिव हो जाएगा। तो हम पहले से जो एक्टिव होगा उसको हमें रिमूव करना होगा। तो यहीं पर यानी कि क्लिक होने के बाद आपको यहाँ पर लूप चलाना है इस तरीके से। तो एक लूप चलाएंगे फॉर let एक वेरिएबल, let एक वेरिएबल नहीं जरा एलिमेंट के नाम से मैंने वेरिएबल बनाया, ऑफ कीवर्ड का यूज करेंगे और ऑल PAGINATION बीटीएन इसके लिए लूप चलाएंगे, यानी कि ऑल पेजिनेट बीटीएन इसके लिए लूप चलाएंगे। और ये जो आपका इसको कॉपी करिए जरा, कंट्रोल सी करके कॉपी करना है और यहाँ पर डिफाइन करना है इस तरीके से, और यहाँ पर एलिमेंट को सेलेक्ट करना है इस तरीके से, एलिमेंट को सेलेक्ट करेंगे और क्लास लिस्ट ऐड की जगह यहाँ पर आपको रिमूव करना है। बस इतना करना है। पहले से जिसमें लगा होगा उसके अंदर से रिमूव हो जाएगा। देखिए इस पर क्लिक करेंगे यहाँ से रिमूव हो गया, इस पर क्लिक करेंगे यहाँ से रिमूव होकर इस पर लग जाएगा, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से, ठीक है। अब हमें प्रीव और नेक्स्ट पे काम करना है, तो प्रीव और नेक्स्ट का काम हम अगले पार्ट में कंटेन करेंगे। बहुत ही आसानी से मुझे समझ में, यानी कि बहुत ही आसानी से आपने PAGINATION PAGINATION की फैसिलिटी बनाई होगी दोस्तों। अगर अच्छा लगा तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताएंगे इस चीज़ को, ठीक है। तो PAGINATION को आप अचीव करिए, बहुत ही अमेजिंग चीज़ है। आपसे इंटरव्यू वगैरह में पूछा जा सकता है कि PAGINATION बनाने आपको आता है कि नहीं आता है। देखिए अगला पार्ट आपका इस पे जाएगा, यानी कि प्रीव और नेक्स्ट को कंट्रोल करने का जाएगा। I hope यह सारी चीज़ें क्लियर होंगी। कुछ इशू है जरूर पूछिए, आपकी हेल्प कर दी जाएगी। Thanks for enjoying the education of just for code. See you soon. Link description में रहता है, वहां से जाके आप ज्वाइन करिए और हमारे प्रीमियम बैच को भी ज्वाइन करिए। javascript का जो प्रीमियम बैच है उसमें आपको काफ़ी बड़े बड़े एप्लीकेशन बनाए गए, ठीक है, यानी कि वहां पर आपको काफ़ी बड़े बड़े एप्लीकेशन बनाने बताए गए। I hope clear होगा। कुछ इशू हो पूछिए, आपकी हेल्प कर दी जाएगी। Thanks for enjoying the education of just for code. See you soon. जय हिंद, जय भारत।